हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी बच्चों। और chapter two class twelfth chemistry NCERT, सब लोग ऑब्जेक्टिव पढ़ते हैं, फिर रिक्त स्थान भी पढ़ते हैं, वन लाइन फैक्ट, सही जोड़ी। लेकिन मैं आपको यहाँ पे ऐसे चीज़ें मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ जिससे आप लोग वन लाइन फैक्ट में तैयार कर लो। इससे चाहे चार लाइन में आ जाए, ऑब्जेक्टिव में आ जाए, रिक्त स्थान में आ जाए, सही जोड़ी में आ जाए, कैसे भी आएगा आपसे बन जाएगा। इसके पीछे का रीजन क्या है बच्चों, कम समय में आप रिवीजन कर पाओगे, 20 से 25 क्वेश्चन तैयार कर लोगे, 20 से 25 में आपका किसी भी प्रकार से ऑब्जेक्टिव आएगा वो बनेगा। पर हाँ, थोड़ा बहुत आपको भी मेहनत करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि हमने आपको थोड़ा सा दिया और सब कुछ आपसे बन जाएगा बच्चों। इसलिए थोड़ा सा आप लोग यदि बेहतर रूप से मेहनत करेंगे तो सब कुछ पॉसिबल है। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए, समान परासरण दाब वाले विलयन क्या कहलाते हैं? मतलब दो विलयन है जिनका परासरण दाब समान है बच्चों, उन्हें हम बोलेंगे समपरासरी विलयन। क्या बोलेंगे? समपरासरी विलयन बोलते हैं। जिनके परासरण दाब समान होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? समपरासरी विलयन। जैसे मान लीजिए कहा गया कि एक विलयन के अपेक्षा दूसरे विलयन का जो परासरण दाब अधिक है, ठीक है, तो उसे बोलते हैं हाइपरटोनिक, और यदि परासरण दाब कम है तो उसे बोलते हैं हाइपोटोनिक। ये जरूरी है, समपरासरी विलयन के आधार पर ही आपको हम यहां पर समझाना चाहते हैं कि ए और बी है, इसका कम परासरण है, ठीक है, परासरण दाब कम है और इसका अधिक है, तो ये जो है बी जो है ए के अपेक्षा हाइपरटोनिक कहलाएगा, नहीं बोलते हैं हाइपरटेंशन। तो बी का मान अधिक है तो ये हाइपरटोनिक, और ए का मान कम है तो ये कहलाएगा हाइपोटोनिक। क्या कहलाएगा बच्चों? हाइपोटोनिक। तो बी का मान अधिक है तो हाइपरटोनिक और ए का मान कम है तो उसे हम हाइपोटोनिक कहते हैं। जरूरी है जानना, ठीक। चलिए देखो, एक के साथ तीन ऑब्जेक्टिव आपका तैयार हो गया। साधारण नमक को जल में मिलाने पर, साधारण नमक हमारे पास जल में मिला दें तो जल के क्वथनांक में क्या परिवर्तन होगा? वृद्धि होगा। क्वथनांक का मतलब कोई भी हमारे पास द्रव है उसे बाष्प अवस्था में बदलना है, तो द्रव का जो वायुमंडलीय दाब है, सॉरी द्रव का जो दाब है वो बाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए, तो कहीं ना कहीं हम अशुद्धियां मिला देंगे तो अधिक ताप देना पड़ेगा। पानी आसानी से उबल रहा था, बाष्प में बदल रहा था, लेकिन नमक मिला दिया हमने तो भाई उसको अधिक ताप लगेगी, इसलिए क्वथनांक में वृद्धि होगी। अगला, जब रक्त कोशिकाएं कोशिका एक से अधिक रक्त कोशिकाएं में कोशिका एक से अधिक परासरण दाब वाले विलयन में रखा जाए तो क्या होगा भाई? सिकुड़ जाएगा। सिकुड़ जाने का मतलब अंदर का द्रव बाहर आ जाएगा, ये चीज है। अगला देखो, राउल्ट के नियमानुसार बाष्पशील विलेय के विलयन के लिए सापेक्ष वाष्प दाब में अवनमन बराबर होता है विलेय विलेय के मोल प्रभाज के बराबर होता है। आप लोगों ने पढ़ा होगा P zero A minus P A बटा पी ज़ीरो ए बराबर होता है विलेय के मोल प्रभाज, विलेय मतलब एक्स बी, ये चीज होता है, मोल प्रभाज के बराबर होता है। ये फार्मूला भी है मोल प्रभाज का, ये बच्चों इसको तैयार कर लेना है। अर्धपारगम झिल्ली, अर्धपारगम झिल्ली में केवल और केवल विलायक के अणु ही जाते हैं। एक ऑब्जेक्टिव और क्वेश्चन तैयार हो गया। पारगम झिल्ली में भाई विलेय भी जा सकता है, लेकिन अर्धपारगम झिल्ली में केवल और केवल विलायक के अणु ही जाएंगे। तो यहां पर आप लिखो भाई अर्धपारगम झिल्ली का रासायनिक नाम कॉपर फेरोसाइनाइड। मोलल विलयन में विलेय पदार्थ का एक मोल घुला रहता है, एक मोल घुला रहता है, कहने का मतलब एक हजार ग्राम विलायक में यदि एक मोल, तो उसे हम मोललता कहते हैं, तो एक हजार ग्राम विलायक में एक मोल घुला रहता है। मोलरता हो, मोललता हो, फार्मलता हो, है ना, नॉर्मलता हो, इन चीजों को पढ़ना जरूरी है। यहां से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछा जाता है, हो सकता है आपसे फार्मूला पूछ लिया जाए, हो सकता है आपसे इकाई पूछ लिया जाए, हो सकता है उससे न्यूमेरिकल क्वेश्चन बन जाए, तो ये चीज जानना जरूरी है बच्चों। तो फिलहाल मैं यहाँ पे एक थोड़ा सा बेसिक रूप से आपको समझाना चाहता हूं कि जैसे मैं बात करूं एक हजार ग्राम विलायक में, एक हजार ग्राम विलायक में, विलायक में विलेय के मोल की संख्या, विलेय के मोल की संख्या ये क्या कहलाती है बच्चों? ये कहलाती है मोललता। एक हजार ग्राम विलायक में विलेय की मोल की संख्या मोललता कहलाती है। लेकिन वहीं पे एक हजार एम एल या एक लीटर की बात कर लें, एक लीटर, एक लीटर विलयन में विलेय के मोलों की संख्या वो मोलरता कहलाती है। थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे, एक हजार ग्राम विलायक में विलेय के मोलों की संख्या मोललता, एक लीटर विलयन में विलेय के मोलों की संख्या मोलरता, एक लीटर विलयन में उपस्थित ग्राम तुल्यांकों की संख्या बच्चा वो कहलाता है आपका नॉर्मलता। एक लीटर विलयन में उपस्थित विलेय के ग्राम तुल्यांकों की संख्या वो कहलाता है भाई नॉर्मलता। और यदि एक लीटर विलयन में उपस्थित विलेय पदार्थ के ग्राम सूत्र द्रव्यमान की संख्या तो वो फार्मलता। चारों चीज में डिफरेंस है। एक हजार ग्राम विलायक में उपस्थित विलेय पदार्थ के मोलों की संख्या मोललता, एक लीटर विलयन में उपस्थित विलेय पदार्थ के मोलों की संख्या मोलरता, एक लीटर विलयन में उपस्थित विलेय पदार्थ के ग्रा, ग्राम सूत्र द्रव्यमान की संख्या फार्मलता और ग्राम तुल्यांक की संख्या नॉर्मलता कहलाती है। यह चीज जरूरी था बताना भाई, ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके। एक आदर्श विलयन किसे कहते हैं? जो राउल्ट के नियम का पालन करता है बच्चों, ठीक है। और शुद्ध जल की मोललता क्या कहलाती है? पचपन दशमलव पांच पांच, ये चीज होता है। परासरण दाब ज्ञात करने का जो सूत्र होता है पाई बराबर एन आर टी अपान भी, हम यहां पर सी के फॉर्म में भी लिखते हैं, लेकिन हमारा N R T upon V ये भी आपका परासरण दाब सूत्र ज्ञात करने का तरीका है। अणुसंख्यक के गुण के प्रेक्षित मान तथा अणुसंख्यक गुण के सैद्धांतिक मान के अनुपात को क्या बोलते हैं? बानठाप गुणांक बोलते हैं, बानठाप गुणांक।
इसके बाद अगला प्रश्न बच्चों कि विलयन में विलेय के समान स्थिति दर्शाने वाले बांटाप गुणांक का मान कितना होता है? तो एक होता है। वाष्प दाब के अपेक्षिक अवनमन का व्यंजक है P zero A minus P A बटा पी ज़ीरो ए बराबर एक्स बी के बराबर होता है। एक लीटर विलयन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या मोलरता कहलाती है। मैंने आपको बताया कि यहीं पे आ जाता ग्राम सूत्र द्रव्यमानों की संख्या, भाई ग्राम तुल्यांकों की द्रव्यमान आ जाता तो नॉर्मलता, यहीं पे आ जाता ग्राम सूत्र द्रव्यमान की संख्या तो फिर आप फॉर्मलता लिख देते। ये सब जानना जरूरी है। ऊँचे स्थानों पर जल का क्वथनांक घट जाता है, क्यों? क्योंकि भाई ऊँचे स्थान पर जाएँगे तो वायुमंडलीय दाब क्या होता है? कम होता है। याद रखिएगा वायुमंडलीय दाब कम होता है मतलब कम ताप पर उबलने लग जाएगा, जल कम ताप पर उबलने लग जाएगा। भाई क्वथनांक है क्या? वह ताप जिस ताप पर किसी द्रव का दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए, यानी बाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए बच्चों, वो आपका कहलाता है क्वथनांक। द्रव मिश्रण जो बिना संगठन परिवर्तन किए हुए उबलता उसे हम एजियोट्रॉप द्रव मिश्रण कहते हैं। ये इंग्लिश शब्द है, ठीक है। ये एक आपका इसका हिंदी होता है स्थिर क्वाथी मिश्रण, ठीक है। एजियोट्रॉप को बोलते हैं स्थिर क्वाथी मिश्रण। ये दो प्रकार का होता है, निम्न क्वथन और उच्च क्वथन एजियोट्रॉप। निम्न क्वथन एजियोट्रॉप, उच्च क्वथन एजियोट्रॉप, दो प्रकार से होता है। भाई संगठन में ना बदले, संगठन में कोई बदलाव ना हो, बिना परिवर्तन किए उसको उबाल दें तो फिर एजियोट्रॉप द्रव मिश्रण कहलाता है। अर्धपारगम झिल्ली में किसके अणु पार कर पाते हैं? मैंने आपको पहले बताया विलायक के अणु। मोललता का मात्रा क्या है? मोल प्रति किलोग्राम, मोल यानी एक किलोग्राम में कितना मोल की संख्या है। प्रदूषण व्यक्त करने का जो इकाई है पीपीएम, पीपीएम का मान क्या होता है? घटक का द्रव्यमान बटे विलयन का कुल द्रव्यमान गुणे दस घाता छह, दस का घात कितना छह बच्चों, ये आपको तैयार करना है, ठीक। चलिए आगे देखो, किसी भी तनु विलयन के वे गुण सूत्र जो विलयन में उपस्थित विलेय की संख्या पर निर्भर करते हैं वो कहलाते हैं भैया वो अणुसंख्यक गुणधर्म। कहने का मतलब भाई साहब जो विलेय के कणों की संख्या पर निर्भर करेगा वो अणुसंख्यक गुणधर्म कहलाएगा, जैसे परासरण दाब आपका एग्जाम्पल के तौर पर। मोलरता का इकाई है मोल प्रति लीटर बोल सकते हो, क्योंकि एक लीटर में उपस्थित विलेय पदार्थ के मोलों की संख्या या मोल डीएम क्यूब, ठीक है, ये आपका सही है, इसको आप लिखो। पीपीएम एक घटक की मात्रा बटे विलयन का कुल द्रव्यमान गुण दस घाते छह बच्चों, ये आपका पीपीएम का फार्मूला है। ये जो बच्चों अगला क्वेश्चन है, अनुसंख्यक गुणधर्म दर्शाने वाले जो परासरण दाब है, हिमांक अवनमन, क्वथनांक में उन्नयन, इससे कई प्रकार के ऑब्जेक्टिव बन जाते हैं कि निम्न में से कौन सा अनुसंख्यक गुणधर्म नहीं है। तीन ऑप्शन ये दे देगा, एक और दे देगा, है ना। या कि क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा अनुसंख्यक गुणधर्म है, तो उनमें से चार ऑप्शन में कोई एक ऑप्शन दे देगा कि परासरण दाब है, बाकी तीन अन्य दे देगा। तो इससे कई प्रकार के क्वेश्चन घुमा दिए जाते हैं जो कि आपसे बनना चाहिए, बिल्कुल बनना चाहिए कि अनुसंख्यक गुणधर्म दर्शाने वाले जो भाई कौन-कौन से हमारे यहाँ पर अभिव्यक्ति हैं, यानी मतलब कहने का मतलब उदाहरण बताओ। तो ये आपका परसरण दाब है, हिमांक अवनमन, क्वथनांक उन्नयन। और एक अच्छा उदाहरण है आपका वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन। वाष्प दाब में अवनमन नहीं, आपेक्षिक अवनमन। आप लोग लिख सकते हो यहाँ पर। चौथा नंबर, वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन, आपेक्षिक अवनमन, ठीक है, ये चीज बच्चों आपको पता होना चाहिए। धनात्मक विचलन दर्शाने वाले विलयन, अब इसको भाई बिल्कुल याद ही करना पड़ेगा आपको, करना तो कर सकते हो, नहीं करना तो मत करिए। ऋणात्मक विचलन दर्शाने वाले विलयन, क्योंकि यहां से भी ऑब्जेक्टिव बन जाता है। एक ऑब्जेक्टिव बच्चों बनता है आपके हेनरी के नियम से। हेनरी के नियम से जो हमारा एक्स, अभी प्री बोर्ड में क्वेश्चन आया था, एक्स बराबर ये आपका के एच आया था, पी आया था, ठीक है, ये चीज है। यानी ये विलेय पदार्थ के द्रव्यमान की संख्या कितना मिल रहा है बच्चों, पी वहां पे दाब है। हेनरी ने क्या बताया था, मान लीजिए किसी द्रव में गैस की विलेयता उस पर आरोपित दाब के समानुपाती होता है, तो हेनरी का जो फार्मूला है ये इसके बराबर होता है। तो हेनरी के नियम से आप लोग तैयार कर लेना। कभी-कभी बच्चों आदर्श विलयन अनादर्श विलयन से भी क्वेश्चन आ जाता है कि आदर्श विलयन किसे कहते हैं, जो राउल्ट के नियम का पालन करते हैं उन्हें आदर्श विलयन कहते हैं। अनादर्श विलयन की परिभाषा पूछ दिया जाए एक नंबर में, जो राउल्ट के नियम का पालन नहीं करते उन्हें अनादर्श विलयन कहते हैं। ऐसा क्वेश्चन भी आ जाता है, धनात्मक विचलन वाले विलयन किसे कहते हैं, जिनका वाष्प दाब राउल्ट के नियम के परिकलित मान से अधिक होता है धनात्मक विचलन कहलाता है। ऋणात्मक विचलन वाले विलयन क्या है बच्चों, जिनका वाष्प दाब का मान राउल्ट के परिकलित मान से अधिक होता है उसे हम ऋणात्मक कम होता है उसे ऋणात्मक विचलन वाले विलयन बोलेंगे। और जो कि आंशिक वाष्प दाब का मान राउल्ट के नियम से अधिक होगा, यानी राउल्ट के नियम से यदि अधिक है तो भाई वो कहलाएगा आपका धनात्मक विचलन वाला परिवर्तन यानी विलयन। अब यहाँ पे और कई सारे ऑब्जेक्टिव है, ऐसा मत समझो। जो हमारा यदि क्वेश्चन आ गया कि ये जो आपका डेल एच बराबर मैक्सिमम, ठीक है, प्लस भी, ये किसको दर्शाता है बताओ, अधिक है मतलब धनात्मक। यदि भाई del H minimum minus B तो फिर ये क्या दर्शाएगा, ऋणात्मक विचलन वाले विलयन। तो ऐसे कई प्रकार से भी क्वेश्चन बन जाते हैं बच्चों, लेकिन फिलहाल आज के लिए यदि आप इतना तैयार कर लेते हैं, एक जैसे आपका वाष्प दाब में जो आपेक्षिक अवनमन है उसका फार्मूला आप तैयार कर लो, एक हिमांक अवनमन क्वथनांक उन्नयन तो उससे भी मात्रक पूछ दिया जाता है, ठीक है, तो उसका भी आप लोग तैयार कर सकते हैं। और जैसे मैंने अभी आपको बताया था मोलरता का, मोललता का, इनका भी इकाई या मात्रक का हो, इनको आपको तैयार कर लेना है। एक यहाँ पर मैं क्वेश्चन लिख देता हूं, एक एंटी फ्रीज, एंटी फ्रीज किसे कहा जाता है, एंटी फ्रीज इसका नाम आपको बताना है, तो इसका नाम है एथिलीन ग्लाइकॉल को, एथिलीन ग्लाइकॉल को, ठीक है, ये बच्चों इसका नाम है। तो आज के लिए इतना ही फिलहाल, आप इतना यदि तैयार कर लेते हैं तो बहुत है। और भाई इतना क्वेश्चन तो यदि आप बुक में बनाना चाहो तो सौ से भी ज़्यादा क्वेश्चन बना सकते हो, लेकिन आपके लेवल के आधार पर हम सोचते हैं कि आपको कम समय में इतना तैयार भी करना है। बहुत पता चला एक घंटा का मैं क्लास भी ले लूँ, आपको समझ भी नहीं आए, तो इतना आप कर लो बच्चों। ओके, जय हिंद, वंदे मातरम।